हेलो माय लवली बेकर्स, आज इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ एकदम डिफरेंट स्टाइल से दही का यूज़ करके चॉकलेट वॉलनट फजी ब्राउनी बनाने की एक बहुत ही अमेजिंग सी और बहुत ही आसान सी रेसिपी को शेयर कर रही हूँ। और इस ब्राउनी को बनाने के लिए फ्रेंड्स हमें बहुत ही कम सामान चाहिए। इसको बनाने में ना तो हम बटर यूज़ करेंगे, ना कंडेंस मिल्क, ना मिल्क पाउडर, ना बेकिंग सोडा और ना ही एग। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम वॉलनट चॉकलेट फजी ब्राउनी बना रहे हैं, तो उसके लिए मैंने डार्क चॉकलेट लिया है फ्रेंड्स, मोड कंपनी का। मैंने यहाँ पर कंपाउंड नहीं बल्कि चॉकलेट यूज़ किया है क्योंकि इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा होता है। तो लगभग 100 ग्राम्स के बराबर चॉकलेट को मैंने छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है और इसे अब हम 20 सेकेंड के लिए माइक्रोवेव में मेल्ट करेंगे। आप चाहें तो डबल बॉयलर यानी कि एक बर्तन के अंदर इसे रख करके नीचे गर्म पानी रख करके भी इसे मेल्ट कर सकते हैं। तो चॉकलेट अच्छे से मेल्ट हो गई है। अब इसके अंदर मैं ऐड करूंगी 3 टेबलस्पून बिना फ्रेगनेंस वाला रिफाइंड ऑयल। आप चाहें तो यहाँ बटर भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पर रिफाइंड ऑयल ही यूज़ कर रही हूँ। अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे। और अब क्योंकि आज हम दही वाली चॉकलेट ब्राउनी बना रहे हैं तो मैं 3 टेबल स्पून इसके अंदर फ्रेश दही यूज़ करूँगी। आप मार्केट वाला भी दही यूज़ कर सकते हैं, बट ध्यान रखिएगा दही आपका खट्टा नहीं होना चाहिए। और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। यकीन मानिए फ्रेंड्स, दही का इस्तेमाल करके ब्राउनी का बहुत ही लाजवाब सा टेस्ट आता है और हमें कंडेंस मिल्क और मिल्क पाउडर की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब इसके अंदर हम अपने ड्राई इंग्रेडिएंट्स को ऐड करेंगे। तो मैंने एक छन्नी रखी है और इसके अंदर मैं 1 कप यानी कि 120 ग्राम हमारा ऑल पर्पस फ्लावर यानी कि मैदा ऐड करूंगी। साथ ही मैंने आधा कप इसमें चीनी का पाउडर ऐड किया है 60 ग्राम। और अब इसके अंदर हम डालेंगे 3 टेबलस्पून भर करके कोको पाउडर। और अब ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाए हम इसे छानेंगे। आज हम कोई भी बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा इसके अंदर ऐड नहीं कर रहे हैं। और अब देखिए सारी चीज़ों को हमने अच्छे से छान लिया है। और अब स्पैचुला की मदद से हम इसे मिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं मिक्सचर अभी थोड़ा सा ड्राई है, लेकिन पहले तो हम इसे मिक्स करेंगे और इसके बाद इसको हम थोड़ा सा लिक्विड ही बनाएंगे। आज इसके अंदर मैं एकदम ठंडा दूध ऐड कर रही हूँ। आपको नॉर्मल या गर्म दूध इसमें ऐड नहीं करना है, एकदम ठंडा दूध इसमें ऐड करना है, तभी आपकी ब्राउनी के ऊपर का टेक्सचर जो है थोड़ा सा क्रैकी आएगा। अच्छे से इसे भी मिक्स करना है। ब्राउनी का बैटर जो होता है वो नॉर्मल केक के बैटर से थोड़ा सा थिक यानी कि गाढ़ा होता है, तो दूध आप थोड़ा-थोड़ा करके ही ऐड कीजिएगा और एकदम से हमें एक थिक पेस्ट इसका बना लेना है। देखिए ऐसा करने से हमारी ब्राउनी जो है वो बहुत ही टेस्टी बनेगी। और अब मैं इस मिक्सचर के अंदर 1/4 कप यानी कि 3 टेबलस्पून भर करके छोटा बारीक कटा हुआ वॉलनट यानी कि अखरोट ऐड करूंगी। इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। ब्राउनी का टेक्सचर बहुत अच्छा बन करके रेडी हो उसके लिए 10 मिनट के लिए हम इस बैटर को फ्रिज में रखेंगे। जब तक ये ठंडा हो रहा है हम इसके केक टिन को रेडी कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर 8 बाई 8 इंच का ये स्क्वायर केक टिन लिया है। इसके अंदर अच्छे से हम बटर पेपर सेट करेंगे।
आप चाहें तो नॉर्मल पेपर लगा करके भी उसको ऑयल से ग्रीस कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ पर बटर पेपर लगाया है, इससे ब्राउनी जो है आराम से बाहर आ जाएगी। और अब इस ठंडे हुए हुए मिक्सचर को हम इसके अंदर ऐड करेंगे। ये देखिए अच्छे से हमारा मिक्सचर ठंडा हो चुका है। अब इसे स्पैचुला से स्प्रेड करेंगे। मिक्सचर थोड़ा थिक है तो आपको स्पैचुला से इसे अच्छे से इवनली स्प्रेड करना होगा। ये देखिए लगभग वन फोर्थ के बराबर केक टिन हमारा इससे भरा है। फ्रेंड्स, ब्राउनी बहुत ज़्यादा फूलती नहीं है, इसलिए आप आराम से इसमें दो से ढाई इंच का भी केक टिन यूज़ कर सकते हैं। और अब मैं इसके ऊपर से थोड़े से ये चॉप्ड वॉलनट भी गार्निश के लिए डाल रही हूँ। आप इसमें आलमंड डाल सकते हैं, पीनट्स डाल सकते हैं, जिस भी फ्लेवर की आप ये ब्राउनी बनाना चाहें ऐड कर सकते हैं। और अब मैं इसके ऊपर थोड़े से अपने घर के बने ये चोको चिप्स भी स्प्रिंकल कर रही हूँ। चोको चिप्स की रेसिपी आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। और अब हम इसे करेंगे बेक। बेक करने के लिए आप चाहें तो इसे अवन में बेक कर सकते हैं, गैस पर रख करके भी बेक कर सकते हैं, कढ़ाई या कुकर में। पर मैं इसे अपने राउंड इलेक्ट्रिक ओवन में 180 डिग्री पर 20 मिनट्स के लिए बेक करूंगी। 20 मिनट के अंदर ही देखिए हमारी ब्राउनी रेडी हो गई है। चेक करने के लिए आप चाहें तो कोई टूथपिक या नाइफ इंसर्ट करके देख सकते हैं। ये एकदम क्लीन आया है, हमारी ब्राउनी रेडी है। अब इसे बाहर निकाल लेते हैं और हल्का ठंडा होने के बाद हम इसे इसके अंदर से डीमोल्ड करेंगे। आप देख सकते हैं ऊपर से ब्राउनी का टेक्सचर एकदम क्रैकी सा आया है। मिक्सचर को हमने ठंडा करके बेक किया है इसी वजह से। और अब हम इस पेपर की मदद से इसको बाहर निकाल लेते हैं। फ्रेंड्स, मेरे राउंड इलेक्ट्रिक ओवन की वजह से पेपर थोड़ा बर्न हो गया है, बट आप इसे कट करके थोड़ा सा रखेंगे तो ये नहीं होगा। और ब्राउनी देखिए हमारी लाजवाब एकदम बन करके रेडी है, देख सकते हैं आप। अब आप अपनी चॉइस के हिसाब से जिस भी साइज़ की इसे कट करना चाहें कट कर सकते हैं। मैं इसे स्क्वायर पीसेस में नॉर्मल सा कट कर रही हूँ। तो चाकू की मदद से आपको इसे हल्के गर्म में ही कट करना होगा। अगर आप बहुत ज़्यादा ठंडा करके कट करेंगे तो पीस उतने अच्छे कट नहीं होंगे। इसी तरीके से फ्रेंड्स, मैंने अपने चैनल पर और भी डिफरेंट स्टाइल की brownies की रेसिपी शेयर की हुई है, तो आप उन्हें भी ज़रूर देखिएगा। और यहाँ पर देखिए ब्राउनी को मैंने नाइन पीसेस में कट कर लिया है। साइड में थोड़े से पीसेस राउंड है तो मैं उन्हें ट्रिम कर देती हूँ। और हमारे नाइन पीसेस देखिए ब्राउनी के बन करके रेडी है। ये देखिए इसके अंदर का टेक्सचर अभी आपको दिखाती हूँ मैं। बहुत ही फजी चॉकलेटी ब्राउनी हमारी रेडी हुई है। यकीन मानिए फ्रेंड्स, दही का इस्तेमाल करके इसका टेक्सचर बहुत ही बढ़िया बनता है और जब आप इसे खाएंगे चॉकलेट और वॉलनट का टेस्ट आपके मुंह में आएगा तो बहुत ही ऑसम सा टेस्ट आपको लगेगा। अब ब्राउनी तो फ्रेंड्स एकदम बन करके रेडी है, बट इसे थोड़ा सा हम डेकोरेट भी कर लेते हैं। तो उसके लिए मैंने one fourth cup dark chocolate लिया है। ध्यान रखिएगा मैंने कंपाउंड यूज़ नहीं किया है आज, चॉकलेट का इस्तेमाल किया है। और उसके अंदर मैंने एक टेबल स्पून दूध डाला, उसको मेल्ट किया और उसका गनाश बनाया और उसे पाइपिंग बैग में भर करके छोटा सा टिप उसका कट करके मैं ये जिग जैग लाइन्स इसके ऊपर बना रही हूँ फ्रेंड्स। चॉकलेट यूज़ करने से बहुत ही ऑसम सा टेस्ट आपको आएगा। आप चाहें तो इस मेल्टेड चॉकलेट गनाश से पूरी ब्राउनी को कवर भी कर सकते हैं, बट मुझे क्योंकि वॉलनट के पीसेस चंक्स दिखाने थे इसीलिए मैंने इसके ऊपर लाइंस बनाई हैं। और लीजिए दही वाली वॉलनट चॉकलेट फजी ब्राउनी हमारी बन करके रेडी है।
तो मेरी रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स, आप इसे एक बार ज़रूर घर में ट्राई कीजिएगा। इसमें बहुत ही कम सामान लगते हैं और बहुत ही ऑसम इसका टेस्ट है। ये देखिए फजी ब्राउनी बनी है और इसमें हमने देखिए बेकिंग पाउडर और सोडा भी नहीं डाला है। अगर आप थोड़ी सी केकी ब्राउनी बनाना चाहते हैं तो आप इसके बैटर में हाफ टी स्पून के बराबर बेकिंग पाउडर ऐड कर सकते हैं, बट आज मैंने उसे टोटली स्किप किया है। और मैंने इन brownies को फ्रेंड्स एक ऑर्डर के लिए बनाया था। तो चलिए अब मैं आपको इन्हें पैक करके भी दिखाती हूँ कि अगर आप होम बेकर हैं, आपको brownies के ऑर्डर भी आते हैं तो आप उन्हें कैसे पैक कर सकते हैं और साथ ही इसकी कॉस्ट भी आपको बताती हूँ। आजकल मार्केट में फ्रेंड्स brownies, पेस्ट्रीज़, केक्स के लिए बहुत ही सुंदर सुंदर डेकोरेटिव बॉक्सेस आते हैं, तो आप मार्केट से ले सकते हैं, नहीं तो आप इन्हें ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं। और यहाँ देखिए मैंने छः पीसेस ब्राउनी के इसमें अच्छे से रख दिए हैं और अब मैं इस बॉक्स को फिर से पैक कर दूंगी। मैंने इस एक ब्राउनी की पीस की कॉस्ट फ्रेंड्स सिक्सटी रुपीज़ रखी थी। आप अपनी जगह के हिसाब से उसकी कॉस्टिंग सेट कर सकते हैं। और लीजिए हमारा सिक्स ब्राउनी का पीस का ये बॉक्स जो है वो रेडी है। देखिए, तो आज की मेरी रेसिपी, आज का मेरा मेथड, आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में लिख करके ज़रूर से ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और हाँ, आप मेरे चैनल पर अगर नए हैं, पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साइड में दिया गया Bell Icon जरूर दबाइएगा, ताकि जब भी मैं कोई ऐसी नई नई रेसिपीज़ आपके लिए लाऊं आपको उन सभी का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले और आपसे कोई भी मेरी रेसिपी मिस ना हो। फ्रेंड्स, मुझसे डायरेक्ट बात करने के लिए, मुझसे जुड़ने के लिए आप चाहें तो मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। Instagram का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दिया है। तो आज के लिए बस इतना ही। इस रेसिपी को जरूर ट्राई कीजिएगा, अपने एक्सपीरियंसेस मेरे साथ शेयर कीजिएगा। मैं फिर मिलूंगी आप सभी के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.